जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र BSc 3rd year में है और उनके लिए एक पेपर रह गया था, अभी हाल ही में आधा डाला गया था, और BSc 3rd year वालों के लिए केमिस्ट्री का 3rd पेपर है जो पूरा नहीं पढ़ पाया था फिजिकल केमिस्ट्री का, जो MCQ क्वेश्चन बनने वाले हैं आपके एग्जाम में, MCQ क्वेश्चन जिसे कहते हैं बहुविकल्पीय क्वेश्चन। 2021 के एग्जाम जो भी हो रहा है, चाहे आप किसी MJPRU रोहलखंड हो, यूपी के किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, यूके से हो, बिहार से हो, एमपी से हो, या आप सिलेबस को अपने चेक करिए। यदि आपके सिलेबस में ये क्वेश्चन ऐसे मिल रहा है, बिल्कुल सारा का सारा ये है, तो आप बिल्कुल ये याद करिए, इससे ज़्यादा कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। और इसीलिए हमने देखिए, अब मैं आपको बात बताने वाला हूँ, बहुत जरूरी है जो आपको होनी चाहिए, पता होनी चाहिए। जैसे हमने आपको पीडीएफ बना के दी है, तो ये पीडीएफ दो बुकों से कॉम्बो करके दी है, दो बुकों को हमने ऐड करके दी है, हमने एक बुक को ऐड किया है प्लस दूसरे बुक को ऐड किया है, ठीक। आप देखिए, हम एक बुक की पीडीएफ को जैसे होती है उस बी के पीडीएफ को हमने सारे के सारे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन थे वो हमने यूट्यूब पे अपलोड कर दिए हैं। आपको जो देख रहे हो इस वीडियो में, इसे पूरे पेपर को हम एक बार में खत्म करते हैं, और जो दूसरी आपकी बुक रह जाती है उसको नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उसमें वो भी उसमें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सभी छात्रों से कहना चाहेंगे कि आप पीडीएफ को डाउनलोड कर लें। पीडीएफ आप डाउनलोड कर लोगे तो पहली बुक के भी क्वेश्चन आपको साथ मिलेंगे और साथ ही साथ दूसरे बुक के भी मिलेंगे। और आपको क्या मिलेगा, मतलब कि तीनों फर्स्ट पेपर, सेकंड पेपर और 3rd पेपर, तीनों पेपर एक साथ आपको मिलने वाले हैं पीडीएफ में। तो पीडीएफ को डाउनलोड कर लो, बार बार कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है। आप देखते हैं हम यूनिट नंबर फर्स्ट को, मोस्ट Important Question क्या क्या है इस यूनिट, इस आपके इस फिजिकल केमिस्ट्री के अंतर्गत। तो सभी छात्रों से कहेंगे इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें। पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, डी ब्रॉगली समीकरण है। तो डी ब्रॉगली समीकरण को याद होना चाहिए। डी ब्रॉगली समीकरण का फार्मूला क्या होता है, क्योंकि ये एग्जाम में पूछा जाता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको पता होना चाहिए। तो सभी पता होंगे, लैम्डा बराबर होता है एच बटे M B, option number A बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। किसी, आप देखिए सभी छात्रों से मैं बोल रहा हूं पीडीएफ को डाउनलोड कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। देखिए कह रहा है किसी कोष में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या है, बताइए किसी कोष में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या है N, N square, two N square या थ्री एन स्क्वायर, क्या होती है? तो सभी कहेंगे two N square, option number C. Next question आपके सामने आ चुका है, दृश्य विकिरणों का तरंगदैर्ध्य परास है, तो सभी कहेंगे छिहत्तर सौ माइनस अड़तीस सौ एंगस्ट्रॉन, छिहत्तर सौ से अड़तीस सौ एंगस्ट्रॉन तक होता है, ऑप्शन नंबर माइनस नहीं होगा, से होता है इसका मतलब। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है स्पेक्ट्रोस्कोपी के मुख्य भाग कौन सा होता है?
कितने होते हैं भाई, मुख्य भाग कितने होते हैं स्पेक्ट्रोस्कोपी के, मुख्य भाग कितने होते हैं? तो आपको के दो होते हैं। ऑप्शन नंबर कितने पार्ट होते हैं? तो दो पार्ट होते हैं। मेन पार्ट की बात की जा रही है, मेन पार्ट ऑफ स्पेक्ट्रोस्कोपी are, तो आपको के दो पार्ट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है एक डिवाई बराबर होता है डी इज, कह सकते हैं केवल डी लिख के आ सकता है, एक डी बराबर होता है तो आपको एक डिवाई बराबर होता है, कितना होता है? हाँ सभी का आंसर आना चाहिए। आपको के दस की घात माइनस अठारह E S U, option number A परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, एक आइंस्टीन है, एक आइंस्टीन है तो सभी कहेंगे एन एच बी बटे लैम्डा, ऑप्शन नंबर ए जिसने भी दिया है परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है किसका द्विध्रुव आघूर्ण शून्य है, तो ऐसा चार ऑप्शन है, इसमें से किसका जो दो ध्रुव आघूर्ण होता है, ठीक है, वो शून्य होता है। कह सकते हैं जो डिपल मोमेंट होता है वो कौन सा था, शून्य होता है। तो आप सभी कहेंगे ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बी परम सत्य आंसर है CO2। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है निम्न में कौन पोलर है, निम्न में कौन पोलर है, तो सभी का आंसर आना चाहिए HCl, option number A परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है जल का द्विध्रुव आघूर्ण होता है। सभी छात्रों से कहेंगे कि पीडीएफ को डाउनलोड कर ले, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, और और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो भी उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। सभी छात्रों से 2021 में आने वाला रिटन एग्जाम है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर प्लेलिस्ट में जाकर भी इंपोर्टेंट क्वेश्चन देख सकते हैं, BA Bcom सबके लिए। बताइए जल का द्विध्रुव आघूर्ण है तो आप कहेंगे one point eight four D device से बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है द्विध्रुव आघूर्ण की इकाई होती है, तो यार हमने अभी बताया था ना डिवाई होती है, तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, बी इज राइट है, द्विध्रुव की इकाई ही डिवाई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है चुंबकीय आघूर्ण का सूत्र है, मैग्नेटिक मोमेंट का फार्मूला क्या होता है बताइए। तो अब सभी का आंसर आना चाहिए option number D under root N square plus two N, option number D जिसने दिया है परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है बी एफ थ्री अणु का द्विध्रुव आघूर्ण होगा, कह सकते हैं डबल मोमेंट ऑफ जो वी एफ मॉलिक्यूलर है उसके बारे में बताया गया है, तो आपका द्विध्रुव आघूर्ण बताना है बी एफ का, तो आप कहेंगे एक डवाई, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है वी बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां कह रहा है नोडल तल में, नोडल तल में इलेक्ट्रॉनों की प्रियकता होती है, प्रियकता को हम प्रोबेबिलिटी बोलते हैं, याद रखिए प्रोबेबिलिटी बोला जाता है प्रयुक्ता को, कितनी होती है?
आपको जीरो होती है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है रेडियो तरंग की आवृत्ति परास कितनी होती है, आवृत्ति रेंज कितनी होती है सब बताएंगे। फ्रीक्वेंसी जिसे बोला जाता है, frequency range of radio waves क्या रहने वाला है? बिल्कुल राइट, जिसने भी ऑप्शन नंबर बी दिया है परम सत्य आंसर हो जाएगा तीन इंटू दस की घात सोलह से तीन माइनस दस की घात दस तक। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है, सॉरी तीन तीन इंटू दस की घात छह से लेकर तीन घात तीन इंटू दस की घात दस तक होती है, माइनस नहीं होता, ठीक है, याद रखिए, प्लस में ही होता है, दस से छह तक होती है। यहां बोला गया है नेक्स्ट क्वेश्चन, SO2 का द्विध्रुव आघूर्ण होगा, डिप्लोम मोमेंट ऑफ कह सकते हैं SO2 is, बताइए। तो आप कहेंगे वन पॉइंट सिक्स डी डिवाई होता है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है वी परम सत्य आंसर है। यूनिट नंबर हम दो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को देखेंगे। सभी छात्रों से कहना चाहूंगा कि आप पीडीएफ को जरूर डाउनलोड करें। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन जरूर बता रहा हूं आपको वीडियो में, लेकिन वो हमारी पीडीएफ जो आप डाउनलोड करोगे तो वहां से आप बहुत अच्छे नंबर लेके आओगे, इसलिए मैं बोल रहा हूं कि आप पीडीएफ को डाउनलोड करें। यहां बोला गया है यदि एल बराबर तीन तो एम बराबर कितना होगा? सी इज राइट है ऑप्शन, आप क्वेश्चन को निकाल लीजिए, सॉल्व कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है, मैं इसे सॉल्व नहीं कर रहा हूं किसी क्वेश्चन को, जैसे भी बुक में दे रखा है वैसे ही मैं आपको यहाँ टिक लगवा रहा हूं, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इस क्वेश्चन को आपको बताना है, सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे। बताइए, यहां बोला गया है हैमिल्टोनियन, जो हैमिल्टोनियन ऑपरेटर है वो क्या होता है? तो आप सभी का आना चाहिए एनर्जी होती है। ये कैसी होती है भाई? एनर्जी होती है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर है। मैं इसे थोड़ा सा छोटा करता हूं ताकि आप अच्छी तरीके से देख पाए। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि किस आर्बिटल में नोडल तल नहीं है? भैया ऐसा कौन सा आर्बिटल है जिसमें कौन सा नोडल तल नहीं है, बताइए। तो आप सभी कहेंगे एस आर्बिटल में नोडल तल नहीं होता है, ये बात बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि O2 oxygen है, ऑक्सीजन क्या होती है? आप कहेंगे ये पैरामैग्नेटिक होती है भैया, option number B is right है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है कि दो अणु कक्षकों के एक घात संचय द्वारा कितने अणु कक्षक बनते हैं? कि भैया बता दो कि भाई बोला गया है कि दो परमाणु, जो दो परमाणु दो एटम होते हैं उनके ऑर्बिटल्स के एक घात संचयन द्वारा कितने अणु कक्षक बनते हैं? तो आप सभी कहेंगे कि बनते हैं दो अणु कक्षक बनते हैं, option number C. Next question यहां बोला गया है कि He2 का बंधन क्रम क्या होता है? बिल्कुल जबरदस्त क्वेश्चन है भाई, एग्जाम में सौ परसेंट बनेंगे देखने को। He2 का बंधन क्रम क्या होता है? तो आप कहेंगे शून्य होता है, option number A. Next question बोला गया है O2 plus में बंधन क्रम क्या है? तो what is the bond order of O2 plus?
हाँ बताइए, बता दिए, बता दिए, बता दिए भैया। कमेंट कहाँ गया तुम्हारा? कमेंट, कमेंट कहाँ गया? गायब काहे कर रहे हो कमेंट में? ए भी तो बोल ही सकते हो ना, यदि आपको पता है तो, नहीं पता है तो कोई बात नहीं। दो सही, दो सही, एक बटे दो, मतलब क्या होता है, दो तीन चार पांच, पांच बटे दो हो जाएगा। इस प्रकार से भी आ सकता है परसेंटेज में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है, निम्न में कौन प्रबलतम हाइड्रोजन बॉन्ड बनाती है? भैया बता दो, निम्न में से कौन प्रबलतम हाइड्रोजन बॉन्ड बनाती है? स्ट्रॉन्गली बॉन्ड की बात की जा रही है। In the following which from the कह सकते हैं स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्ड, तो आप कहेंगे एफ टू बनाती है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया हाइड्रोजन बॉन्ड की शक्ति सीमा क्या है? कह सकते हैं what is the bond energy of hydrogen bond. सभी का आंसर आना चाहिए। नौ का क्या रहने वाला है भाई? जबरदस्त वाले क्वेश्चन है और आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है, तो सभी का ऑप्शन नंबर ए आना चाहिए, 2.8 किलो कैलोरी, कैलोरीज बोलते हैं। <laughs> नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया किस यौगिक में हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं पाया जाता? तो in the following which compound does not have hydrogen bond. Is very simple यार, बहुत बहुत अच्छे क्वेश्चन है आपके, जबरदस्त क्वेश्चन जिसे कहा जाता है। Option number D is right रहेगा, कह सकते हैं C H three S H. इसमें क्या होता है, तो इसमें ऐसे कंपाउंड है जो हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं पाया जाता, बाकी सब में पाया जाता है। यहाँ कह रहे हैं एस ऑर्बिटल की आवृत्ति कैसी होती है भैया बता दो। एस ऑर्बिटल की कैसी होती है? गोलाकार होती है ना। गोलाकार को हम क्या कहते हैं? सर्पिल कहते हैं ना। सर्पिल मतलब कि कैसी, मतलब गोलाकार है, वो गोलाकार होती है। एस ब्लॉक की शेप इस प्रकार से होती है, डी ब्लॉक की डबल डबल होती है और एस पी पी की डबल होती है और डी की डबल डबल होती है, इस प्रकार से बनी होती है आवृत्ति, वही तो बोला गया है। तो एफ की आवृत्ति कैसी होती है? एफ की बता दो। एफ की non this way, non this way, F की नहीं होती कोई आवृत्ति यार, आपको पता ना है। <laughs> काहे कर बना रहे हो, इनको पता होना चाहिए। एस की ये होती है, पी की ये होती है और ये डी की होती है डबल डबल, ये डबल होती है, ये गोलाकार होती है आवृत्ति, ठीक है, ये डबल, और एफ की तो होती नहीं है, तो non this way. Next question, next question यहाँ बोला गया एसपी संकरण में कोण कितना होगा? एसपी संकरण में कोण कितना होगा? अरे यार जो तो सभी को पता हो, एक सौ अस्सी अंश होता है एसपी संकरण में यार, कहाँ कर रहे हो तुम, मतलब काहे ना बता रहे हो। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है, देखिए ये जो क्या चीज होता है, ये साई कहलाता है। साई का मान कितना होता है? आपको एक ही तो होता है। How many value of the psi are you they there, तो आप कहेंगे एक होता है। अब यूनिट नंबर हम थ्री में पहुंचते हैं, किस इंपोर्टेंट यूनिट नंबर थ्री में देख लेते हैं। सभी छात्रों से कहना चाहेंगे कि पीडीएफ को जरूर डाउनलोड कर लें और अपने दोस्तों को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें, ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करें। यहां कह रहा है बी तुल्य है।
वी तुल्य है किसके तुल्य है भाई सभी लोग बता दो। तो आप कहोगे वी जो तुल्य होता है वो होता है सी बटे लैम्डा के। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया ए परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया यदि जे बराबर तीन तो आपको बताना है, ये आप तो देखिए यहां बोला गया है, <clears throat> देखिए यहां बोला गया है जे बराबर यदि तीन है तो आपको डेगनेरेसी के बारे में बताना है, कितनी होगी, टू होगी, सेवन फोल्ड होगी, कितनी होगी, सेवन फोल्ड। ऑप्शन नंबर क्या है, बी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, देखिए इसको देख लेते हैं, समानित द्रव्यमान है, समानित द्रव्यमान कौन सा है, तो सभी का ऑप्शन नंबर आना चाहिए C, M one M two बटे M one plus M two, ये क्या होता है, समानित द्रव्यमान होता है। ऑप्शन याद रखिए सी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है कि कंपनी स्पेक्ट्रम, सॉरी कंपन स्पेक्ट्रम है, कंपन स्पेक्ट्रम है कौन सा होता है कंपन स्पेक्ट्रम, तो आपको I R spectrum को ही कंपन स्पेक्ट्रम बोला जाता है, वाइब्रेट जो करता है, option number A. Next question को रहा है बल नियतांक की इकाई है, बहुत ही जरूरी है, unit of force constant is, बताइए बल नियतांक की आपको बताना है, बल नियतांक की इकाई कौन सी होती है, सभी लोग बताइए प्लीज प्लीज प्लीज। तो आप कहेंगे जूल इन, कह सकते हैं जूल प्रति सेंटीमीटर की क्या होती है, square, option number B. Next question कह रहा है रमन स्पेक्ट्रम है, रमन स्पेक्ट्रम इज, तो आप कहेंगे आईआर स्पेक्ट्रम रमन स्पेक्ट्रम के अंतर्गत रखा जाता है, option number B. Next question है कौन द्विध्रुवीय, सॉरी यहां ध्रुवीय पूछा है, द्विध्रुवीय नहीं पूछा है, कौन ध्रुवीय है, तो आप कहेंगे विच इज पोलर, तो सभी का आंसर आना चाहिए H V R, option number A. Next question यहां बोला गया है चुंबकीय प्रवृत्ति और तापमान में संबंध है, बताइए प्रवृत्ति और तापमान में आपसे संबंध पूछा है, तो सभी का आंसर आना चाहिए क्या। तो गाइस इस वीडियो को मैं यहीं एंड करता हूं ताकि थोड़ी प्रॉब्लम है, ठीक है, ये बैटरीज लो हो रही है और इसके पार्ट टू में मैं वीडियो को डाल दूंगा, कोई इशू है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, ठीक है, मैं इसके पार्ट टू में आपको डाल दूंगा सारा के सारा। एक मिनट में रुकता हूँ, ठीक है ना दोस्तों। देखिए बैटरी लो हो रही है, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम कर रही है, तो मैं फटाफट इसको वीडियो को या तो एंड करता हूँ, कोशिश करता हूँ कि इसको वीडियो को एंड कर सकूं। तो इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए क्या रहने वाला है। देखिए इन्वर्टर बोलने लगा, तो इसको देखिए चुंबकीय प्रवृत्ति के मापन का संबंध किससे है, तो सभी लोग बताएंगे, फिर गड़बड़ करने लगा, ठीक है। तो इस वीडियो को मुझे यहीं एंड करना पड़ेगा।
तो वीडियो दोस्तों यहीं एंड करते हैं और बाकी हम इसके पार्ट टू में डालेंगे क्योंकि लाइट काफ़ी टाइम से चली गई है। तो उसके बाद में आज की वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करेंगे, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करेंगे। पार्ट टू में हम अगले की वीडियो को डाल देंगे, ठीक है। थैंक यू, लव यू सभी के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye, tata, good night.